Hey guys, what's up, this is Shivam Mishra, you are welcome back to the learn book. भारतीय संविधान के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं राज्य के niti nideshak tatva. इसके पहले हमने भारतीय संविधान के कई वीडियोज़ रिकॉर्ड कर रखे हैं। अगर आपने उन वीडियोज़ को नहीं देखा है तो आप सबसे पहले उन वीडियोज़ को देखिए। उन वीडियोज़ में हमने कुछ बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक्स को रिकॉर्ड कर रखा है, जैसे कि जितनी भी अनुसूचियां हैं, जो प्रमुख भाग हैं, ये सारे वीडियोज़ अगर देखेंगे तो बेहतरीन अंडरस्टैंडिंग के साथ में आप इन टॉपिक्स को पढ़ पाएंगे। तो आइए इस टॉपिक को हम कंटिन्यू करते हैं। राज्य के niti nideshak tatva भारतीय संविधान के भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक में वर्णित हैं। संविधान के भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक। राज्य के niti nideshak tatva को आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। जो हमारे संविधान निर्माता थे, संविधान निर्माताओं ने राज्य के niti nideshak tatva सिद्धांत को आयरलैंड के संविधान से ग्रहण किया। आयरलैंड का संविधान सन उन्नीस सौ सैंतीस में निर्मित हुआ था। आयरलैंड के संविधान में इसे स्पेन के संविधान से ग्रहण किया गया था। मूल अधिकारों के साथ में अगर निदेशक तत्वों को देखा जाए तो इसे संविधान की आत्मा और दर्शन कहा जा सकता है। ग्रेनविल ऑस्टिन हैं एक लोग, उन्होंने कहा भी है निदेशक तत्वों और अधिकारों को संविधान की मूल आत्मा, ग्रेनविल ऑस्टिन ने। जो निदेशक तत्व हैं वे भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस में उल्लिखित अनुदेशों के समान हैं। जो अनुदेश होते थे भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के द्वारा ब्रिटिश सरकार भारत के गवर्नर जनरल को जारी किए जाते थे और उन्हीं अनुदेशों के समान है यह राज्य के niti nideshak tatva. राज्य के niti nideshak तत्वों का उद्देश्य न्याय में उच्च आदर्श, स्वतंत्रता और समानता बनाए रखना है। इसके साथ में ही इनका उद्देश्य लोक कल्याणकारी राज्य का निर्माण करना है। जैसा कि ब्रिटिश शासनकाल में या उपनिवेश काल में पुलिस राज्य था भारत में, वो न होकर के लोक कल्याणकारी राज्य का निर्माण करना राज्य के niti nideshak तत्वों का उद्देश्य है। niti nideshak tatva का कार्य आदर्श लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना है। niti nideshak tatva भारत में सामाजिक आर्थिक प्रजातंत्र की स्थापना करते हैं। सामाजिक आर्थिक प्रजातंत्र का आशय है कि समाज में सभी लोगों को समान अवसर मिले, सभी लोगों का कल्याण हो, सभी लोगों आर्थिक दृष्टि से कोई भी वर्ग पिछड़ा ना हो या किसी भी वर्ग का डिस्क्रिमिनेशन ना किया जाए। अगर कोई वर्ग पीछे है तो उसको आगे लाने के प्रयास किए जाएं राज्यों के द्वारा। niti nideshak tatva समाजवादी, गांधीवादी और उदार बौद्धिकवादी सिद्धांत पर आधारित हैं।
अभी हम जब आगे की स्लाइड में बढ़ेंगे तो यह भी देखेंगे कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं, भारतीय संविधान में उन्हें इस तरह से डिवाइड नहीं किया गया है, इस तरह से बांटा नहीं गया है समाजवादी, गांधीवादी और उदार बौद्धिकतावादी में। उनकी जो उनका जो नेचर है, उनकी जो प्रकृति है, उनके अनुसार हम इन्हें समाजवादी, गांधीवादी और उदार बौद्धिकतावादी सिद्धांत में बांट सकते हैं। अभी जब हम आगे की स्लाइड में आगे बढ़ेंगे तो हम बात करेंगे कि कौन से अनुच्छेद हैं राज्य के नीति निर्देशक तत्व के जो समाजवादी सिद्धांत के अंतर्गत आते हैं, कौन से गांधीवादी के अंतर्गत आते हैं और कौन से उदार बौद्धिकतावादी के अंतर्गत आते हैं। नीति निर्देशक तत्व न्यायालय प्रक्रिया का विषय नहीं है, अर्थात इसे न्यायालय द्वारा लागू नहीं करवाया जा सकता है। नीति निर्देशक तत्व गैर न्यायोचित हैं, यानी कि उनके हनन पर उन्हें न्यायालय द्वारा लागू नहीं कराया जा सकता है। अर्थात केंद्र सरकार या राज्य सरकार इन्हें लागू करे या ना करे, यह उसके लिए बाध्य नहीं है इसे लागू करने के लिए। अगर उसकी इच्छा है या उसके पास संसाधन है तो वह इसको लागू कर सकती है। अगर वो उसके पास संसाधन नहीं है, इसको लागू करने के लिए वह बाध्य नहीं है। और अगर कोई केंद्र सरकार या राज्य सरकार राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को लागू नहीं करती है तो न्यायालय द्वारा इसे लागू नहीं करवाया जा सकता है। निदेशक तत्व तो देश का शासन चलाने के लिए आधार है और वास्तविकता ये है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में जितने भी niti nideshak tatva बताए गए हैं, अगर उन सारे निर्देशक तत्वों को लागू कर दिया जाए किसी राज्य सरकार द्वारा या केंद्र सरकार द्वारा, तो भारत में राम राज्य स्थापित हो जाए। लेकिन हमारे पास इतने संसाधन नहीं थे जिस समय पर भारतीय संविधान लागू हुआ कि इन्हें लागू किया जा सके, नहीं तो इन्हें मूल अधिकार के अंतर्गत ही रखा रख दिया जाता। और वर्तमान में भी अगर कुछ नीति निर्देशक तत्व तो लागू नहीं किए जा रहे हैं या अगर किसी राज्य द्वारा नहीं किए जाते हैं तो उनकी अपनी मजबूरी है, उनके पास इतना संसाधन नहीं है। जब भारतीय संविधान बनकर तैयार हुआ तो उस समय पर राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को, सारे नीति निर्देशक तत्वों को लागू नहीं किया गया। तो उसके पीछे की जो मेन रीज़न था यही था कि हमारे पास इतने संसाधन नहीं थे, हमारे पास इतनी व्यवस्था नहीं थी कि हम सारी व्यवस्थाएं जो राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत बताए गए हैं उन सारी चीज़ों को लागू कर सके। लेकिन समय समय पर केंद्र सरकार द्वारा, कई राज्य राज्य सरकारों द्वारा नीति निर्देशक तत्वों को लागू करवाने के लिए कई योजनाएं चालू की गई हैं और कई इनिशिएटिव्स उठाए गए हैं और समय पर समय पर यह लोग प्रयास करते रहेंगे या करते रहे हैं राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को लागू करने के लिए। अब आइए हम डिस्कस कर लेते हैं समाजवादी सिद्धांत, गांधीवादी सिद्धांत और उत्तर बौद्धिक सिद्धांत के अंतर्गत जो अनुच्छेद हैं उनके बारे में। समाजवादी सिद्धांत के अंतर्गत हम उन अनुच्छेदों को रखते हैं जो लोकतांत्रिक समाजवादी राज्य का खाका खींचते हैं, जिनका लक्ष्य सामाजिक एवं आर्थिक न्याय प्रदान करना है।
आइए देखते हैं कौन-कौन से अनुच्छेद हैं। अनुच्छेद 38, अनुच्छेद 38 यह कहता है कि लोक कल्याण को बढ़ाने के लिए, यानी लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय द्वारा सामाजिक व्यवस्था सुनिश्चित की जाए और आय, प्रतिष्ठा, सुविधा, अवसर की जो असमानता है उसको समाप्त किया जाए। यानी कि जो भी आय है, प्रतिष्ठा है, अवसर है, यह सभी को एक प्रकार से मिला जाए, इसमें कोई डिस्क्रिमिनेशन ना हो, सभी को एक तरह से अवसर मिले, एक तरह से सुविधाएं मिलें। अगला है अनुच्छेद उनतालीस। अनुच्छेद उनतालीस के अंतर्गत बताया गया है कि पुरुषों और स्त्रियों को समान कार्य के लिए समान वेतन मिले। फिर है अनुच्छेद उनतालीस ये। अनुच्छेद उनतालीस ये के अंतर्गत बताया गया है कि समान न्याय और गरीबों को निःशुल्क विधिक सहायता उपलब्ध कराया जाए। फिर है अनुच्छेद इकतालीस। अनुच्छेद इकतालीस के अंतर्गत बताया गया है कि काम पाने के लिए, शिक्षा पाने के लिए और बुढ़ापा या बीमारी या निःशक्तता की दिशाओं में लोक सहायता पाने के अधिकार को संरक्षित करता है। और अनुच्छेद बयालीस के अंतर्गत बताया गया है कि काम की न्याय संगत और मनोविचित दशाओं का तथा प्रसूति सहायता का उपबंध कराना। अनुच्छेद तैंतालीस के अंतर्गत बताया गया है कि सभी कर्मकारों के लिए निर्वाह मजदूरी, निर्वाह मजदूरी की इतनी मजदूरी उन्हें हो कि वो अपना जीवन यापन कर सकें, शिष्ट जीवन स्तर तथा सामाजिक और सांस्कृतिक अवसर उपलब्ध कराया जाए। फिर है अनुच्छेद तैंतालीस का अनुच्छेद तैंतालीस ये। अनुच्छेद तैंतालीस ये के अंतर्गत उद्योगों के प्रबंध में कर्मकारों के भाग लेने के लिए कदम उठाना शामिल है। फिर अनुच्छेद सैंतालीस में पोषाहार स्तर और जीवन स्तर को ऊंचा करना तथा लोक स्वास्थ्य में सुधार करना शामिल है। फिर आइए हम देखते हैं गांधीवादी सिद्धांत। अभी जब हम एक एक अनुच्छेद को डिटेल में पढ़ेंगे और अभी यहाँ भी थोड़ा बहुत आपसे बताते चल रहे हैं, तो जितने भी अनुच्छेद हैं, जो महत्वपूर्ण अनुच्छेद हैं, उनके अंतर्गत किन बातों का उल्लेख किया गया है ये आपके ज़बान पे हो जाएगा, आपको रट जाएगा। और ये बात बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि जब भी राज्य के नीति निर्देशक तत्वों से प्रश्न बनते हैं, अक्सर करके यही प्रश्न बनते हैं कि जो niti nideshak तत्वों के अंतर्गत जितने अनुच्छेद हैं, तो किसी एक अनुच्छेद के बारे में आपसे पूछा जाता है कि इस अनुच्छेद के अंतर्गत किस चीज़ का उल्लेख किया गया है। तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है कि आपको सारे अनुच्छेद रटे हों, आप लोग इसको ध्यान से देखते चलिए। अनुच्छेद चालीस, अनुच्छेद चालीस जो है गांधीवादी सिद्धांत के अंतर्गत आता है। ये गांधीवादी सिद्धांत के अंतर्गत इसलिए आते हैं क्योंकि ये गांधी विचारधारा से प्रभावित हैं, गांधीवादी विचारधारा से प्रभावित हैं। राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान गांधी जी की जो विचारधाराएं थीं उनसे जो अनुच्छेद प्रभावित हैं, जो niti nideshak tatva उनसे प्रभावित हैं, उन्हें गांधीवादी सिद्धांत के अंतर्गत रखा जाता है।
अनुच्छेद 40 में ग्राम पंचायतों के गठन की बात की गई है, जिसमें वो आवश्यक शक्तियाँ उन्हें प्रोवाइड की जाएँ कि वो स्व सरकार बना सकें, वे खुद से शासन कर सकें, यानी जो गणतंत्र है, जो लोकतंत्र है, वो बिल्कुल निचले स्तर तक पहुँच सके। फिर है अनुच्छेद 43। अनुच्छेद 43 अभी हमने बात किया था समाजवादी सिद्धांत के अंतर्गत, तो ये समाजवादी सिद्धांत के अंतर्गत भी है और एक गांधीवादी सिद्धांत से, जो गांधी की विचारधाराएं थी उनसे भी प्रेरित है। तो इस इस गांधीवादी सिद्धांत के अंतर्गत हम अनुच्छेद 43 को भी रखते हैं। अनुच्छेद 43 के अंतर्गत बताया गया है कि सभी कर्मकारों के लिए निर्वाह मजदूरी, शिष्ट जीवन स्तर उपलब्ध करवाया जाए, उन्हें सामाजिक और सांस्कृतिक अवसर मुहैया करवाया जाए। फिर है अनुच्छेद 43 बी। अनुच्छेद 43 बी बहुत ही महत्वपूर्ण है। सहकारी समितियों का स्वैच्छिक संगठन, स्वायत्त संचालन, इन सारी बातों को अनुच्छेद 43 के अंतर्गत उल्लिखित किया गया है। फिर बात आती है अनुच्छेद 46। अनुच्छेद 46 के अंतर्गत अनुसूचित जाति तथा जनजाति और समाज के कमजोर वर्गों के शैक्षणिक और आर्थिक हितों को प्रोत्साहित और सामाजिक अन्याय एवं शोषण से सुरक्षा उपलब्ध करवाना अनुच्छेद 46 के अंतर्गत है। अनुच्छेद 47 भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। अनुच्छेद 47 के अंतर्गत बताया गया है कि स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक नशीली दवाओं जैसे कि मदिरा, ड्रग, इन सारे जो ये सारे जो औषधियाँ हैं इन पे इनके उपयोग उपभोग पर प्रतिबंध लगाया जाए। अनुच्छेद 48। अनुच्छेद 48 के अंतर्गत की जो भी दुधारू जीव जंतु होते हैं जैसे गाय, बछड़ा, इनके बलि पर रोक लगाई जाए और इनकी जो नस्लें हैं उनमें सुधार के लिए प्रोत्साहित किया जाए, उनमें सुधार को प्रोत्साहन दिया जाए। अब आइए हम डिस्कस करते हैं उदार बौद्धिकतावादी सिद्धांत। उदार बौद्धिकतावादी सिद्धांत के अंतर्गत जो अनुच्छेद शामिल किए गए हैं वो उदारवादिता की विचारधारा से प्रभावित हैं या संबंधित हैं, उनको इसमें हम शामिल करते हैं। इसमें है अनुच्छेद 44। अनुच्छेद 44 के अंतर्गत बताया गया है कि भारत के समस्त राज्य क्षेत्र में नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता हो। अनुच्छेद 45। अनुच्छेद 45 बहुत ही महत्वपूर्ण है। अनुच्छेद 45 के अंतर्गत सभी बालकों को 14 वर्ष की आयु पूरी करने तक निःशुल्क शिक्षा और अनिवार्य शिक्षा देना उल्लिखित किया गया है। फिर है अनुच्छेद 48। अनुच्छेद 48 जो गांधीवादी सिद्धांत से भी प्रेरित है। अनुच्छेद 48 में भी आपने पढ़ा कि जो दूध देने वाले दुधारू जंतु हैं जैसे गाय वगैरह हो गई, इन पर इनके बलि पर रोक लगाया जाए और जो इनकी नस्लें हैं इनको इनकी नस्लों में सुधार करने के लिए प्रोत्साहन किया प्रोत्साहित किया जाए। फिर है अनुच्छेद 48 ये। अनुच्छेद 48 से बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके अंतर्गत पर्यावरण का संरक्षण तथा संवर्धन और वन तथा वन्य जीवों की रक्षा की बात की गई है। फिर है अनुच्छेद 49।
अनुच्छेद उनचास राष्ट्रीय महत्व वाले घोषित किए गए कलात्मक या ऐतिहासिक जो संस्मारक हैं, स्थान हैं, उनका संरक्षण किया जाए राज्य के द्वारा। अनुच्छेद उनचास के अंतर्गत इस चीज़ का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद पचास, अनुच्छेद पचास के अंतर्गत राज्य की लोक सेवाओं में न्यायपालिका को कार्यपालिका से पृथक करना अनुच्छेद पचास के अंतर्गत। अनुच्छेद इक्यावन, अनुच्छेद इक्यावन जो है ये अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा से संबंधित है, यानी कि जो अंतर्राष्ट्रीय शांति है और सुरक्षा है उसको बढ़ाया जाए, राष्ट्रों के बीच न्यायपूर्ण और सम्मानपूर्ण संबंध बनाए रखा जाए, इन सारी चीज़ों के बारे में अनुच्छेद इक्यावन में बात की गई है। तो ये थे कुछ अनुच्छेद जिनको हमने डिवाइड किया था समाजवादी सिद्धांत, गांधीवादी सिद्धांत और उदार बौद्धिकतावादी सिद्धांत में। ये कुछ अच्छे अनुच्छेद हैं। भारतीय संविधान में इस तरह से इनको डिवाइड नहीं किया गया है, लेकिन जो इनकी प्रकृति है उसके अनुसार अगर देखा जाए तो हम इनको इस कैटेगरी में रख सकते हैं। अब आइए हम बात कर लेते हैं कि जो नीति निर्देशक तत्व हैं उनमें कुछ ऐसे नीति निर्देशक तत्व हैं जो भारतीय संविधान में संशोधन करके बाद में जोड़े गए हैं, तो परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाते हैं। तो आइए डिस्कस कर लेते हैं जितने नीति निर्देशक तत्व तो बाद में जोड़े गए हैं। बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा अनुच्छेद उनतालीस, अनुच्छेद उनतालीस ये, अनुच्छेद तैंतालीस ये और अनुच्छेद अड़तालीस ये भारतीय संविधान में जोड़ा गया है। इनमें सबसे जो महत्वपूर्ण है वो है अनुच्छेद अड़तालीस ये। अनुच्छेद अड़तालीस के ये के अंतर्गत पर्यावरण का संरक्षण और संवर्धन इसको बताया गया है। अनुच्छेद तैंतालीस ये भी महत्वपूर्ण ही है। अनुच्छेद तैंतालीस ये के अंतर्गत उद्योगों के प्रबंध में कर्मकारों के भाग लेने के लिए कदम उठाना, इसकी बात की गई है। अनुच्छेद उनतालीस और अनुच्छेद उनतालीस ये। अनुच्छेद उनतालीस में पुरुषों और स्त्रियों को समान कार्य के लिए समान वेतन, इसकी बात की गई है। अनुच्छेद उनतालीस ये में समान न्याय और गरीबों को निःशुल्क विधि सहायता उपलब्ध कराना, इसका उल्लेख किया गया है। तो बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा ये चार अनुच्छेद जोड़े गए। अनुच्छेद थर्टी नाइन, अनुच्छेद थर्टी नाइन ये, अनुच्छेद फोर्टी थ्री ये, अनुच्छेद फोर्टी एट ये। फिर इसके बाद में चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा अनुच्छेद अड़तीस जोड़ा गया भारतीय संविधान में। अनुच्छेद अड़तीस के अंतर्गत बताया गया है कि लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय द्वारा सामाजिक व्यवस्था सुनिश्चित करना तथा सभी लोगों को सुविधाओं के लिए और आय प्रतिष्ठा इसके लिए समान अवसर उपलब्ध कराना, यानी डिस्क्रिमिनेशन जो असमानता है उसको समाप्त करना। फिर छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार दो के द्वारा अनुच्छेद पैंतालीस में जो प्राथमिक शिक्षा का विषय था उसे अनुच्छेद इक्कीस का के तहत मूल अधिकार बनाया गया।
तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। कभी-कभी आपसे प्रश्न डायरेक्ट ही पूछा जाता है कि जो अनुच्छेद 21 का है, अनुच्छेद 45 के अंतर्गत जो प्राथमिक शिक्षा है उसको वहाँ से हटा के यहाँ पे शामिल किया गया किस संविधान संशोधन के द्वारा, तो यह छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा। सत्तानबेवां संविधान संशोधन अधिनियम 2011, इसके अंतर्गत अनुच्छेद 43 बी भारतीय संविधान में जोड़ा गया। अनुच्छेद 43 बी में सहकारी, अनुच्छेद 43 बी सहकारी समितियों से संबंधित है। अब आइए हम नीति निर्देशक तत्वों से संबंधित जो प्रमुख अनुच्छेद हैं उन पर डिस्कस कर लेते हैं। अनुच्छेद 36, अनुच्छेद 36 के अंतर्गत राज्य की परिभाषा, जिस तरह से भाग 3 में राज्य की परिभाषा दी गई है, सेम उसी तरह से भाग 4 में अनुच्छेद 36 के अंतर्गत भी राज्य की परिभाषा है। अनुच्छेद 37, अनुच्छेद 37 के अंतर्गत राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को न्यायालय द्वारा लागू नहीं कराया जा सकता है, यानी कि यह गैर न्यायोचित है। अगर केंद्र सरकार या राज्य सरकार इन्हें लागू नहीं करती है तो इन्हें बाध्य नहीं किया जा सकता है इसे लागू करवाने के लिए न्यायालय द्वारा। फिर है अनुच्छेद 38। अनुच्छेद 38 के अंतर्गत राज्य लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए सामाजिक व्यवस्था बनाएगा, इसकी बात की गई है। लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए सामाजिक व्यवस्था बनाएगा, यानी कि जो असमानता है आय, प्रतिष्ठा, सुविधा या अवसरों में, उसको समाप्त किया जाएगा। अगला है अनुच्छेद 39। अनुच्छेद 39 के अंतर्गत महिला और पुरुष को समान कार्य के लिए समान वेतन। ऐसा नहीं है कि किसी कोई भी एक कार्य है उसके लिए महिला का वेतन अलग हो और पुरुष का वेतन अलग हो, उन दोनों को समान वेतन मिले समान कार्य के लिए अनुच्छेद 39 के अंतर्गत बताया गया है। अनुच्छेद उनतालीस का अनुच्छेद उनतालीस का बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के द्वारा भारतीय संविधान में लाया गया। इसके अंतर्गत सामान्य एवं निःशुल्क विधिक सहायता की बात की गई है। सभी जो जो गरीब लोग हैं उनको समान न्याय मिले और जो विधिक सहायता है वो निःशुल्क उपलब्ध करवाई जाए, यह अनुच्छेद उनतालीस का के अंतर्गत प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद 40 अनुच्छेद 40 के अंतर्गत ग्राम पंचायतों का संगठन, इसकी बात की गई है। यह गांधीवादी सिद्धांत पर आधारित है, क्योंकि गांधी जी चाहते थे कि जो लोकतंत्र है वो बिल्कुल निचले स्तर तक पहुँचे। तो अनुच्छेद 40 के अंतर्गत ग्राम पंचायतों का संगठन, इसकी बात की गई है कि उन्हें आवश्यक शक्तियाँ प्रदान की जाए और वे स्व सरकार की इकाई के रूप में कार्य करने की शक्ति प्राप्त करें। यह अनुच्छेद 40 के अंतर्गत कहा गया है। फिर है अनुच्छेद 41। अनुच्छेद 41 कुछ मामलों में काम का अधिकार, शिक्षा का अधिकार तथा सार्वजनिक सहायता, इसे पाने का अधिकार है। कुछ मामलों में मतलब कि जैसे कोई बूढ़ा व्यक्ति है, कोई निःशक्त व्यक्ति है, या शिक्षा पाने का अधिकार की बात की गई है, तो कुछ बच्चे हैं जो लोग कुछ किसी दूसरे के ऊपर आश्रित हैं, तो ऐसे लोगों को शिक्षा पाने का अधिकार, या जो आश्रित लोग हैं, निःशक्त लोग हैं, बूढ़े लोग हैं, उनको सार्वजनिक सहायता मिले, यह अनुच्छेद 41 के अंतर्गत इसका प्रावधान किया गया है।
फिर है अनुच्छेद बयालीस। अनुच्छेद बयालीस के अंतर्गत बताया गया है कि काम की न्याय संगत दशाएं तथा प्रसूति सहायता, इसका उपबंध करना अनुच्छेद बयालीस के अंतर्गत। अनुच्छेद तैंतालीस, अनुच्छेद तैंतालीस कर्मकारों के लिए निर्वाह मजदूरी की बात की गई है कि वे एक शिष्ट जीवन स्तर प्राप्त कर सकें और सामाजिक और सांस्कृतिक अवसर भी उन्हें मिले, यह अनुच्छेद तैंतालीस के अंतर्गत कहा गया है। अनुच्छेद तैंतालीस का, अनुच्छेद तैंतालीस का के अंतर्गत कर्मकारों का प्रबंधन में भागीदारी, इसकी बात की गई है। अनुच्छेद तैंतालीस का बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा भारतीय संविधान में लाया गया। फिर अनुच्छेद तैंतालीस खा, अनुच्छेद तैंतालीस खा सहकारी समितियों को प्रोत्साहित किया जाए, अनुच्छेद तैंतालीस खा के अंतर्गत बताया गया है। फिर अनुच्छेद चवालीस, अनुच्छेद चवालीस समस्त नागरिकों के लिए समान सिविल संहिता, और यह गोवा एकमात्र राज्य है जिसने समान सिविल संहिता लागू की है। अनुच्छेद पैंतालीस, अनुच्छेद पैंतालीस के अंतर्गत छः से पूर्व के जो बच्चे हैं उनको शिक्षा का प्रावधान किया जाए, यानी कि जो प्राथमिक शिक्षा है यह अनुच्छेद पैंतालीस के अंतर्गत है। छियासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो के द्वारा प्राथमिक जो प्राथमिक शिक्षा है उसे भाग तीन में मौलिक अधिकार के अंतर्गत रखा गया है। दो हज़ार दो के पहले छः से चौदह वर्ष के बच्चों की शिक्षा का प्रावधान अनुच्छेद पैंतालीस में था, लेकिन छियासीवां संविधान संशोधन नियम दो हज़ार दो के द्वारा इसे मौलिक अधिकार बना दिया गया, अनुच्छेद इक्कीस का के अंतर्गत भाग तीन में रखा गया है इसे। फिर है अनुच्छेद छियालीस। अनुच्छेद छियालीस के अंतर्गत राज्य अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा अन्य दुर्बल समुदाय के लिए व्यवस्था राज्य सरकार बनाएगा या केंद्र बनाएगा। अनुच्छेद सैंतालीस राज्य रहन सहन खान पान के स्तर को ऊंचा उठाने का प्रयास करेगी। अनुच्छेद तैंतालीस कर्मकारों के लिए निर्वाह मजदूरी। अनुच्छेद अड़तालीस कृषि एवं पशुपालन की व्यवस्था। अनुच्छेद अड़तालीस का पर्यावरणीय जीवों का संरक्षण यह बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा भारतीय संविधान में लाया गया। और अनुच्छेद अड़तालीस के अंतर्गत जो गाय, बछड़ा या अन्य जो दुधारू पशु हैं उनके बलि पर रोक भी लगाई गई है और इसमें जो उनकी नस्लें हैं उनमें सुधार को प्रोत्साहित किया जाए, इसका भी प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद उनचास, अनुच्छेद उनचास के अंतर्गत राष्ट्रीय स्मारक, भवनों आदि की सुरक्षा करना राज्य का दायित्व होगा। अनुच्छेद पचास कार्यपालिका न्यायपालिका का पृथक्करण अनुच्छेद पचास के अंतर्गत बताया गया है। फिर अनुच्छेद इक्यावन, यह विदेशी नीति से संबंधित है। इसमें कहा गया है कि अंतर्राष्ट्रीय, इसमें अंतर्राष्ट्रीय शांति बनाए रखने की बात की गई है। तो इस वीडियो में हमने राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को डिस्कस किया। मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको इस वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हों तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह के वीडियोज़ मैं आपके लिए लेके आता रहता हूँ। सो थैंक यू गाइज, जय हिंद, वंदे मातरम।